Hello everyone, welcome to the online session of AZAD HIGH SCHOOL. आज हम करेंगे क्लास फिफ्थ की Real English का चैप्टर नंबर 12, जिसका नाम है टाइगर। ये एक पोयम है, तो चलिए पढ़ते हैं। इस पोयम में बताया गया है कि जो टाइगर की प्रजाति है वो कैसे कैसे ख़त्म हो रही है और अब जो इतना सुंदर शेर जो जंगल का राजा हुआ करता था, जिसकी दहाड़ से लोग इधर उधर बिखर जाते थे, बंदर चले जाते थे, जितने भी मंकीज़ हैं वो छुप जाते थे, लेकिन आज जितना भी जंगल है वो शांत पड़ा हुआ है। क्यों? क्योंकि जो टाइगर हैं वो ऑलमोस्ट ख़त्म होते जा रहे हैं। इसकी वजह क्या है? जो लोग हैं वो इनका शिकार कर रहे हैं ताकि इसकी खाल जो है वो ब्लैक मार्केट में बेच सकें। तो इसी के ऊपर जो है ये कविता है टाइगर की, तो आज हम इसको पढ़ते हैं। The tiger isn't burning bright either in shadow or in sun. The tiger family is thinning two by two and one by one. कहने का मतलब है कि पहले की तरह अब जो टाइगर है वो बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहे हैं। बर्निंग ब्राइट का मतलब जो उनकी स्किन होती है, it's like the sun which is burning bright, right. तो वही यहाँ पे इसको उसकी तरह कंपेयर किया गया है कि आज कल जो टाइगर हैं वो बिल्कुल भी नज़र नहीं आते हैं, ना दिन में ना रात में, ठीक है। जो इनकी प्रजाति है वो धीरे धीरे क्या हो रही है, कम हो रही है, डिप्लीट हो रही हैं, ठीक है, one by one, two by two. The tiger isn't burning bright in the forest of the night or in the wilderness of day. We need to understand his plight. अब फिर से कह रहे हैं कि अब टाइगर हमें बिल्कुल भी नहीं दिखते हैं, ना कि जंगलों में, ना जितने भी दिन में जो फॉरेस्ट हैं वहाँ पे भी नहीं नज़र आते हैं, ना रात में नज़र आते हैं। हमें समझना चाहिए इनकी जो दुख भरी दास्तां है, इसको समझना चाहिए कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है और क्या हो रहा है कि टाइगर कहीं पे भी नज़र नहीं आ रहे हैं। The father Sheru's missing now. Sheru has been shot and skinned. Poachers ground his bones to powder for some Chinese medicine. यहाँ पे ये कहने का मतलब क्या है कि जो फादर और शेरू, शेरू का पिता कहने का मतलब यहाँ से टाइगर को ही बोला गया है। जो टाइगर के पिता हैं वो भी अब गायब हो गए हैं। क्यों? क्योंकि जो उसके पिता थे उसको कुछ पोचर्स, पोचर्स किसे कहते हैं? पोचर वह लोग होते हैं जो इलीगली जानवरों का शिकार करते हैं। तो उन्होंने उसको मार गिराया है और उसकी चमड़ी निकाल दी है। पोचर्स ने उसकी जो बोन्स थी, यानी कि किसकी, शेरू, जो कि एक टाइगर को बोला गया है, टाइगर के पिता को, उसकी बोन्स को पाउडर बना दिया है ताकि वह किसी चाइनीज़ मेडिसिन में काम आ सके।
Bones would bring them power, they thought, put life into some sickly man. Their souls were sick, killing tigers is something we won't understand. उनका ये मानना है कि जो उनकी हड्डियों का उसने पाउडर बनाया है वो उनको पावर देगा। किनको? जो लोग बीमार हैं। लेकिन बीमार तो वह लोग हैं और उनकी आत्माएं बीमार हैं। कौन लोग? जो सोचते हैं कि टाइगर को मारना है, कि टाइगर को मारना चाहिए, उनकी प्रजाति, उनकी चीज़ों को इस कामों में इस्तेमाल करना चाहिए। उनकी आत्मा बीमार है, वो सब ईविल हैं। His skin is hanging on a wall, his bones are packed in plastic white and shipped out. A gecko on a wall is hunting insects on his hide. अब यहाँ कहा है कि उसकी जो स्किन निकाल कर दीवार पे टांग दी गई है और जो उसके बोन्स थे उसको पैकेट में भरकर शिफ्ट यानी कि बाहरी जो विदेशी मार्केट है वहाँ बेचने के लिए भेज दिया गया है। अब जो दीवार पे उसकी स्किन लटकी हुई है उसके ऊपर एक गेको, गेको क्या होता है? लिजर्ड यानी कि छिपकली। एक छिपकली है जो अपने जो उसका प्रे है, मतलब उसका शिकार है, जो कोई भी कीड़ा है, इंसेक्ट, उसको पकड़ने के लिए वो उसकी खाल के ऊपर जो है चल चल के उसका शिकार कर रहा है। मतलब ऐसे बुरे दिन आ गए हैं। Once jungles trembled at his roar, tree tops flew up, bird disappears. Monkey screamed, what an uproar. Now geckos nibble on his near. मतलब अब टाइगर की इतनी बुरी दुर्दशा हो गई है कि एक टाइम पे जब पूरा जंगल उसकी दहाड़ से हिल पड़ता था, मतलब पेड़ पूरे हिल जाते थे, ऊपर के उसके बर्ड सारे उड़ जाते थे, गायब हो जाते थे, जितने भी बंदर थे वो ज़ोर से चिल्लाते थे, ओह क्या दहाड़ है ये, कितनी ज़ोर की आवाज़ है। अब उसके ऊपर एक छोटी-छोटी छिपकलियाँ उसको अपना शिकार पकड़ने के लिए उसके कान को काट रही है, मतलब उसके स्किन पे जाके वो शिकार पकड़ रही है, उसकी स्किन पे घूम रही है, उसके कानों पे टुक लगा रही है। ऐसे बुरे दिन आ गए हैं। Lord God had stamped upon his skin in equal stripe both night and dawn. भगवान ने जो टाइगर है उसकी स्किन पे अपनी छाप दी है, इक्वल छाप दी है, कैसी? नाइट और डाउन की, यानी कि जो वाइट एंड ब्लैक कह सकते हैं, एक लाइट कलर और एक ब्लैक कलर, जो किसको दिखाता है? सुबह और शाम को। इस तरह के जो भगवान ने इतनी अच्छी जो चीज़ बनाई थी, his black and gold won't shimmer now. अब उसकी जो ये स्ट्रिप्स हैं ब्लैक और गोल्ड की, अब वो कहीं पे भी नहीं चमकती हैं, मतलब कहीं पे भी दिखाई ही नहीं देती हैं।
Boar hunter forest king he is gone. जो बड़े बड़े जंगली सूअरों को मार गिराता था, जंगल का राजा कहलाता था, अब वो चला गया है, यानी कि वो विलुप्त हो गए हैं। तो ये थी हमारी पोएम और इसके पोएट थे केकी एंड दारूवाला। ठीक है, अब हम करेंगे इसके comprehension. Here is summary of the poem with some words missing. Read the poem and fill in the blanks with the words given in the box. यहाँ पे आपको क्या दी है, इस पोएम की ही समरी दी है, तो जहाँ पे फिलअप्स हैं आपने इस बॉक्स में से वो वर्ड भरने हैं। The number of tigers in the forest is decreasing because they are hunted by poachers. These poachers kill the tigers for their bones and skin. The bones are ground into powder and used as medicine by the Chinese. They believe this medicine will help them to gain power and revive a man who is sick. But by killing tigers, the poachers have shown that they are the men who are evil because they are able to kill the beautiful tigers so mercilessly. The narrator is deeply troubled at the sight of a gecko hunting insects on the hide of a dead tiger. He is reminded of a time when animals would flee at the sight of the tiger, but today the forests are silent as the roar of the tiger cannot be heard anymore. अब हम करेंगे A two. Read the poem carefully and choose the answers that are closest in meaning to those given in the poem. Number 1, the tiger is not burning bright. तो इसका ऑप्शन क्या आएगा आपका? A, because it is being killed mercilessly by poachers. Number 2, the tiger family is thinning means, इसका भी आएगा option A, the number of tigers has decreased. Number 3, by saying their souls were sick, the narrator wants to show that, तो इसमें आएगा B part, the poachers are mentally sick as they are killing the beautiful tigers. Number 4, Sheru is the name of, तो यहाँ है इसका ऑप्शन है A, a male tiger who is dead now. Number 5, boar hunter and forest king refers to, तो यहाँ पे ये किसको बोला गया है, इसमें आएगा आपका option B, the tiger who is the king of the forest and an animal that hunts boars. Number 6, his black and gold won't shimmer now mean, इसका है option A, there will be no tigers in the jungle now. Okay, तो ये था आपका ए पार्ट। अब है आपका बी पार्ट। यहाँ पे आपको कुछ प्रोनाउंसिएशन दिए हुए हैं लेफ्ट हैंड साइड में, जो कैसे साउंड करती है, burning, turning, earning, term, warm. ठीक है, इसमें आपकी जो जीभ है वो आपके ऊपर टच होती है। और नेक्स्ट जो राइट हैंड साइड में आपको साउंड दी गई है वो है sun, some, understand, hunt, monkey. ठीक है, इसमें जो आपके टीथ हैं वो टच करते हैं। तो हमें बी वन में दिया है underline the words that contain the given sound. जो फर्स्ट साउंड आपको दी है टर्न जैसी, वैसे आपको उन वर्ड्स को ढूंढना है जो इसकी तरह साउंड करते हैं। तो वो हैं bird, firm, dirt, certain, earth. Number second में है जो साउंड देते हैं सन की, तो इसमें आएंगे आपके upper, done, supper, ton, mother, summer. Okay, आगे है आपको B two part. Find the way from start to finish. You may pass a square if the word in it contain at sound as in white. जैसे वाइट में साउंड आ रही है आई की, उसी प्रकार से आपने वो सारे वर्ड ढूंढने हैं जो इन शब्दों में आते हैं, ये साउंड देते हैं। तो उसी की तरह हमने स्टार्ट से लेके फिनिश तक जाना है। तो सबसे पहले आएगा हाइट। आपने हाइट को क्या करना है, टिक करना है या तो फिर वहाँ से एरो लगाना है। हाइट के बाद आएगा fight, then ripe, height, might, lime, light, rhyme, sight, try, time, fly, bite, right, climb, knife, mike, nice. ठीक है, तो इस तरीके से हम फिनिश में पहुंच गए हैं। तो यहाँ पे आपका ये चैप्टर ख़त्म होता है। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें। Thank you very much and have a nice day.